नमस्कार आप देख रहे हैं केवायन पोस्ट भारतीय रेलवे टिकेट बुकिंग के लिए 10 ओक्टोबर से प्री कोविल्ट सिस्टम लागू करने जा रहा है जिसके तहट ट्रेन के स्टेशन छोड़ने से 5 मिनिट पहले तक टिकेट बुक किया जा सकेगा और ट्रेन के डिपार्चर से आधा घंटा पहले दूसरा रिजर्वेशन चार्ट बनाया जाएगा आमतोर पर किसी भी ट्रेन का पहला चार्ट शेडिूल डिपार्चर से 4 घंटे पहले बनता है और यदि कैंसलेशन की वजह से सीटे खाली रहती हैं तो पैसेंजर दूसरा चार्ट बनने तक PRS काउंटर से और ओनलाइन टिकेट बुक कर सकता है और रीफंड रूल्स के प्रावधानों के मताबिक इस दौरान भी टिकेट कैंसल किये जा सकेंगे दरसल ये कोई नया नियम नहीं है बलकि भारती रेलवे द्वारा यह सिस्टम पहले ही लागू किया जा चुका था लेकिन कोरोना वाइरस और लॉक्टाउन के चलते इन नियमों को बदल कर सक्त नियम लागू कर दिये गए थे जिससे लोग अनावश्यक ट्रेवल ना करे लेकिन अब रेलवे पहले की ही तरह स्थिती साम्मान्य करने की तैयारी में है इसके अलावा पेस्टिव सीजन को ध्यान में रखते हुए रेलवे ने 49 नई स्पेशल ट्रेने शुरू करने की घोशना भी की थी जो की 15 ओक्टबर से 30 नवंबर के बीच ऑपरेशनल रहेंगी केवाएन पोस्ट के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही हमसे जुड़े रहने के लिए बेल आइकन दबा कर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर कीजिए